11 मई यह महज एक तारीख नहीं है, एक दिन है जिसके इतिहास में बड़ी से बड़ी सत्ताओं की चूलें हिला डालना दर्ज है। अब तक कांग्रेस ही के नेता सचिन पायलट वही कर रहे हैं। आगे वे किसके साथ होंगे या हाथ बढ़ाकर उन सबको अपने साथ ले लेंगे जो राजनीति में अकेले ही उस जगह खड़े हैं जिन्हें कोई राह बुलावा नहीं दे रही। नमस्कार, मैं हूं प्रदीप और आप देख रहे हैं thinQ360। बात करेंगे सचिन पायलट की नई यात्रा जो कि अजमेर आरपीएससी से शुरू हुई है और जयपुर पहुंचेगी। 11 मई को यह यात्रा शुरू हुई है। इसी तारीख 11 मई अठारह को देश के क्रांतिकारियों ने दिल्ली कब्जा ली थी। अंग्रेज जिनके राज में कभी सूरज नहीं डूबता था या यूं कहें मजलूमों का रक्त नहीं सूखता था, उनकी चूलें हिल गई थी इसी तारीख को। इसी तारीख को राजस्थान में एक इतिहास रचा आज से 25 साल पहले, जिसने पूरी दुनिया के नक्शे कदम पर भारत को परमाणु संपन्न बनाया। दुनिया का दादा कहे जाने वाली सत्ता अमेरिका की चूलें हिल गई। पूरी दुनिया की सरकारों की बुनियाद ही इस तारीख ने हिलाकर रख दी। जी हां, इस तारीख को पहला परमाणु विस्फोट पोखरण की धरती पर हुआ था और 25 साल बाद इसी तारीख पर इसी धरती पर एक और न्यूक्लियर टेस्ट हो रहा है, वह है राजनीति का न्यूक्लियर धमाका। इस धमाके ने बीते 25 साल से चल रहे सत्ता के एक सेटअप में तीसरे मोर्चे की आहट के रूप में चुनौती दी है। देखना है अजमेर के अशोक उद्यान से राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot के मुख्यालय तक जाने वाली राजनीतिक सड़क पर अब सचिन पायलट के राही कौन-कौन होते हैं। सचिन पायलट भरी दोपहरी में हजारों लोगों के बीच राजधानी की ओर बढ़ रहे हैं। चार दिन बाद का दावा है कि लाखों लोगों के साथ राजधानी में प्रवेश करेंगे। दावा है कि चूलें एक बार फिर से हिलाई जाएंगी मौजूदा सरकार की, उस सरकार की जो जनता को भरी दोपहरी में महंगाई राहत के नाम पर हलकान किए हुए हैं और एक लोकतांत्रिक देश में अपनी ही जनता को याचक की मुद्रा में खड़ा कर रही है। याद रखो दोस्तों, यह वही महीना है जिसमें आज से करीब 45 साल पहले जयप्रकाश नारायण की संपूर्ण क्रांति परवान चढ़ रही थी और इंदिरा गांधी सरकार की बुनियाद हिलने लगी थी। मार्च से जून के बीच हुई यह संपूर्ण क्रांति जेपी की संपूर्ण क्रांति के तौर पर पहचानी जाती है और यह क्रांति सिंहासन पर बैठे हुक्मरानों की बुनियाद खोखली कर गई थी। यहां पर संघर्ष सत्ता से है और कोशिश है 40 डिग्री धूप में एक राजनीतिक हलवाहा संघर्ष की धरती जोत रहा है और भ्रष्टाचार की खरपतवार को मिटाना चाह रहा है। आपको याद होगा यह वही मई का महीना है जिसमें करीब 15 साल पहले गुर्जर आरक्षण आंदोलन परवान चढ़ा था। तत्कालीन सरकार को विदा होना पड़ा था। मजदूर दिवस से शुरू होने वाला यह मई महीना किसानों के लिए भी संघर्ष का महीना है। मानसून की आस में किसान खरपतवारों को हटाते हैं। क्या राजस्थान से भ्रष्टाचार की खरपतवार हट जाएगी? यह sachin pilot और उनकी टीम के अगले कदम तय करेंगे। sachin pilot का सड़क पर निकल आना अनायास नहीं है। 11 अप्रैल को एक दिन का अनशन, 11 मई को तपती सड़क पर निकल पड़ना और 11 जून को उनके पिता राजेश पायलट की पुण्यतिथि बहुत कुछ कहती हैं ये राजनीतिक तारीखें। मुझे लगता है कि राजस्थान में राजनीति जल्दी ही एक नई करवट लेगी, जल्दी ही एक नया ऐलान होगा। यह ऐलान ऐसा होगा कि सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। यह सब कैसे होगा वक्त बताएगा, लेकिन अब कर्नल sachin pilot अपनी राह का मुकम्मल आगाज कर चुके हैं। इस आगाज में हर वर्ग, जाति, समूह और विचारधारा के लोग हैं। ऊर्जा से भरे लोग 40 डिग्री तापमान में कदम से कदम बढ़ाकर चल रहे हैं। ये कदम सत्ता तक पहुंचकर भ्रष्टाचार की बेल को खत्म करेंगे या नहीं, यह देखने वाली बात होगी। राजनीति के खास खबरों से, खास पहलुओं से रूबरू होने के लिए सब्सक्राइब करें thinQ360 को।